नवास्कार दोस्तों मैं सिधारताब सभी का बहुत बहुत सौद करता हूँ बाबा नीम करूली जी ने हनुमान जी के बहुत सारे मंदिर बनवाए है बहुत बड़े भक्त थे हनुमान जी के और भक्ती कुछ इस प्रकार की थी कि स्वयम बाबा नीम करूली जी में भी बहुत सारी सिध्या समाहित थी इस प्रकार से उन्होंने हनुमान जी को आत्मसाथ किया था कि वे हनुमान जी के अवतार ही माने जाने लगे अवतार के बारे में हमारी जो अवधारना है वो थोड़ी सी सत्य से अलग है हमें रगता है कि अवतार का अर्थ हो गया है कि देवता या भगवान स्वयम एक रूप में आ गया है परन्तु पूर्ण अवतार होते हैं अन्श अवतार होते हैं और अवतार का अर्थ हो गया है कि एक यक्ति जो है एक योगी जो है वो इस प्रकार से अपना जीवन जीता है वो इस प्रकार से अपने मंत्रों को जपता है वो इतनी शक्ती स्वयम के भीतर ले आता है कि वो जो देविक शक्ती होती है वो स्वयम अवतरित हो जाती है उधी के शरीर में ये भी अवतार का एक रहस्य है और इसी कारण यदि हम बाबा नीम करूली जी को स्वयम हनुमान जी का अवतार कहें तो इसमें कहीं से भी कोई अतिश्वक्ति नहीं होगी इसी चैनल पर हमने कितने सारे वीडियोज बनाए हैं बाबा नीम करूली के जिसमें कितने ही लोगों के अनुभों के बारे में बात करी है जहां पर उन्होंने देखाए कि हनुमान जी की ही तरह बाबा नीम करूली भी कभी बहुत विशालकाई दिखते थे कभी बहुत ही छोटे दिखते थे कभी ये दीवे कमरे में बंद है अपने किसी भक्त को बोला है कि मैं आराम कर रहा हूँ बहार से दर्वाजा ताला मार करके जाना ताकि कोई अंदर नहीं आ पाए कुछी समय बाद उसी वक्ती को बाबारीन करो ली किसी पहाड से नीचे भागते वे दिखते थे कह रहे थे किसी भक्त के याँ पर मिलने जाना है वो वक्ती वापिस जा करके देखता है तो पाता है कि दर्वाजे पर तो तालाग वैसा का वैसा ही है कमरे में जो खिडकी है उसकी जो जाली है वो इतनी छोटी है कि केवल एक मक्खी या मच्छर ही वहां से कदाचित आरपार जा पाए तो बाबा नीम करुली किस प्रकार से उस कमरे से बाहर निकले ऐसे कितने ही और प्रसंग है बाबा नीम करुली के बारे में आज मैं आपको एक बहुती सुन्दर सा प्रसंग बताता हूँ ये हनुमान जी ये बाबा नीम करुली इनी से जुड़ा हुआ जो एक पंक्ती आती है हनुमान चाली सामें भूत पिशाच निकट नहीं आवे महावीर जबनाम सुनावे उसी कोई चरितार्थ करता है उसी कि ये सत्यता बताता है एक वक्ती थे ये बात है करीब 1942 के 42 के मैई का महीना था ये अपने भाई के साथ में कैंची से नैनिताल गए हुए थे अर्थात ये कि ये स्वेम भी कैंची धाम के ही निवासी थे परनतु उस समय बाबा नीम करुली कैंची धाम में नहीं रहते थे ये कैंचे धाम के निवासी थे ये अपने भाई के साथ में आई हुए थे नैनी ताल क्योंकि कोई कोट का मामला इनका फसा हुआ था अब कोट का मामला था कुछ दस्तावेज, कुछ पेपर्स और चाहिए थे जिसके कारण इन्हें वापिस कैंचे धाम आना होता परन्तु उस ही दिन जिस दिन ये नैनी ताल पहुंचे थे इनके भाई की तब्यद भिगड़ गई परन्तु वो जो दस्तावेज थे वो जो कागजात थे वो भी जरूरी थे तो इन्होंने अपने भाई को ननी ताल में ही जिस जगह पर ये ठहरे थे वहीं पर ये रुखवाया और फिर ये स्वयम अकेले ही रात्री को ही वापस कैंचिधाम आने का सोशन लगे अब रात हो गई थी बहुत देर इंतिजार नहीं कर सकते थे तो ये पैदल ही चलते रहे इन्हें लगा कि जहांपर भी बस रुख मुझे दिख जाएगी वहाँ पर उसे रोख करके मैं आगे बढ़ जाओगा परन्तु बस आई ही नहीं सुन्सान रास्ता था रात का अंधेरा था इन्होंने सुचा कि गेठिया करके एक जगह है गठिया गठिया करके एक जगह है रास्त महीं पढ़ती है कैची और नैंतल के वहाँ से मुझे बस मिल जाएगी परन्त वहीं पर ही एक मोड आया मोड जो था वो इस बाद के लिए प्रसिद्ध था या फिर कोख्यात था कि वहाँ पर किसी तांत्रिक ने एक पेड़ से कुछ आत्मा या फिर आत्माओं को बांध करके रखा हुआ है ये व्यक्ती भी जब वहाँ से चलते हुए जा रहे थे तब इन्होंने देखा कि एक पेड़ पर एक स्टील की चेन लटकी पड़ी है एक टैनी से स्टील की चेन लटकी हुई है और तब इन्हें ध्यान आया कि इन्होंने भी सुन रखा था कि स्टील की चेन से उस तांत्रिक ने आत्माओं को बांध करके रखा हुआ है अब डर तो लगेगा ही ये एक ग्रून अप लड़के से थे, युवा से थे परन्तु फिर भी अंजान आवाजों से, अंजान रास्तों से, अंजान रक्तियों से किसको डर नहीं लगता हूँ डर के मारे ये थोर सा रुके, सक्पका है, सोचा क्या करे कोई बस तो आ नहीं रही है, कोई भी गाड़ी उस तरह से आ नहीं रही है रात का अंधेरा है क्यूं मैंने ऐसा सोचा कि मैं रात को ही पहुंच जाओं यह डर गाए सामने पेड़ पेड़ से स्टिल्की चेन लटक रही है और पहड़ों पर जिस प्रकार से रोशनी आती है चांद की विरोशनी जिस प्रकार से आती है तो परचाईयों से और जंगलों में से जो आवाजे आती है वहाँ से एक ऐसा महौल बन ही जाता है कि किसी अच्छे रदय वाले वक्ति को भी डर लग जाए इक पल के लिए इन्हें डर और जादा लग गया तब जब इन्होंने देखा कि उसी पेड के नीचे एक रिष्ट पुष्ट सा रख्ति बैठा हुआ है इन्हें लगा ये तो भी भूत होगा अब क्या करो तभी वहां से आवाज आई अब इस रख्ति की शकले तो दिख नहीं रहे थी चेहरा दिख नहीं रहा था जो कुछ भी रोशनी आ रहे थी वहां से स्वे काया सी दिख रहे थे मालूम चल रहा था कि बहुत बड़ी सी काया है तभी वहां से आवाज आई कौन हो तुम यहां क्यों आए हो आगे आओ अब डर के मारे ये करे तो क्या करे इन्टों लग रहा था कि ये दो भूत होगा तो यदि भागेंगे तो भूत तो पकड़ी लेगा हिम्मत करके ये थोड़ा सा आगे बढ़े हो हिमत कह रहे या फिर डर कहले थोड़ सा आगे बढ़े जैसे थोड़ सा आगे गए इन्होंने देखा कि ये जो एक काया से दिख रही है ये तो और कोई नहीं स्वयम बाबा नीम करो ली है क्योंकि इन्होंने भी एक जलक बाबा की कहीं पर ये गए हुए थे वहाँ पर उन्होंने देखी थी एक जलक बाबा की देखी थी भीड में से तो वो जलक इनके मस्तक्ष में चपी हुए थी इन्होंने देखा ये तो बाबा हैं बाबा नीम करो ली हिमत आई आगे बढ़े उस समय जब देखा था तब भीड में इनकी इच्छा चो थी की जाकर के बाबा के पाँच हुए पर उन्तु छू नहीं पाये थे तो मन में कहीं पर एक इस प्रकार की इच्छा दबी रहे गई थी इन्हें उसी समय वो स्मृति हुई और मन में ये एक विचार आये कि क्या पता बाबा ने मुझे यहां पर जो साक्षात दर्शन दिये हैं ये मेरी उसी इच्छा की पूर्टी के लिए हुँगे आगे बढ़े और बाबा के पाँच हुए इन्हें प्रणाम किया और बाबा ने एक आएक स्वतह ही इनसे ये बोला कि थोड़ा सा आगे जाओगे तुमें बस मिल जाएगी तुमारा जो कौट केस चल रहा है उसमें तुमें जीत मिलेगी परन्तु कौट केस लंबा चलेगा ठकना नहीं तुमारे ये प्रारब्ध कर्म है इसके कारण तुम्हें ये थोड़ा सा परिशानी हो रही है नहीं तो तुम्हारी जीत अवश्य होगी ऐसे बाबा ने कहा ऐसे बाबा ने आश्वासन दिलाया इन्हें और अच्छा लगा अब यहीं पर ही निकलने से पहले बाबा जी से पूछा कि बाबा आप यहां पर अच्छानक से कैसे आ गए बड़े हिम्मत करके पूछा था यह बाबा ने कहा इधर बहुत सारी आत्माएं बुरी आत्माएं भूत निवास करते है तुम्हें वैसे तुह यहां पर अकेले नहीं आना चाहिए था बर तुम आही गए थे तो मैं क्या करता इन सभी को रोकने की भी तो अजमदारी मेरी ही है यहीं पर ही बात आती है भूत पिशाज निकट नहीं यहां और यहां पर जोड सकते हैं बाबा जब नाम सुनावे इन्होंने फिर बाद में बाबा से पूछा कि बाबा आपके दर्शन मुझे फिर कब होंगे बाबा ने कहा बीस साल बाद होंगे अब इन्होंने आगे उसके कुछ बोला नहीं इन्हें उस वक्त लगा कि बाबा ने दर्शन ही दिये दिये तो बहुत बड़ी बात हो गई है मैं भी कितना मूर खूं कि मैंने पूछ लिया कि फिर कब दर्शन होंगे बाबा ने मुझे टालने के लिए ऐसे ही बोल दिया होगा कि 20 साल बाद बाबा को प्रणाम करके ये आगे बढ़े आगे बड़े पांच मिनिट के ही भीतर कहीं से एक बस आई उसमें चड़े और ये पहुँच गए कैंची धाम अब उस बात को बहुत लंबा समय पीद गया बाबा एक बार रानी खेट से कैंची धाम में आकर के रुके होए थे तब बाबा ने अपने किसे भक्त को बोला कि गाहों में जाकर के ढूंडो कोई पूर्णानंदा करके व्यक्ती होगा उसे बोलना कि एक बनिया है उसने तुमें बुलाया है वो व्यक्ति भाँ पर गए, पूरणन्दा का घर ढूंडा, उन्हें बुलाया, कहा कि एक बन्या है जो आपसे मिलना चाहते है जैसे ही ये घर के बाहर निकले, सामने देखा तो स्वयम बाबा नीम करूल, इनके घर के बाहर खड़े बाबा को देखती ही, इनकी वो जो स्मृति थी, वो जाग्रित हो गई, जग गई इन्होंने ध्यान करा कि ये वर्ष कौन सा है, वर्ष है 1922 और मैं आपको इस वीडियो के आरह में बताये था कि ये जो व्यक्या हुआ था, ये जो घटना हुई थी उस बहुती सुन्सान सी जगह पर वो किस वर्ष में हुई थी, 1922 अर्था थी ये कि बाबा ने जैसा कहा था, वैसा ही ठीक बीस सालों बाद इन्हे व्यक्ति को स्वतह ही दर्शन दे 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 और यही बाबा की विशिष्टा भी रही है, बाबा भी हनुमान जी की तरह अपने भक्तों के पास सदैव रहते हैं, उन्हें भूत, पिशाच, प्रेत, इत्यादी और साथी साथ उनके दुख, दर्द, इत्यादी सब से छुटकारा दिलाते हैं, आज भी दिला रहे हैं, पूर्ण अरदय से, बाबा को समर्पित हो करके, उनका नाम तर पकारियें। बाबा हनुमान जी के अवतार है, बाबा हनुमान जी की शक्तियों को लिये हुए हैं, और मैं कितने सारगोर वीडियो में ये बात कह चुका हूँ कि बाबा आज भी हैं, बाबा की शक्ति आज और जब जब मैं बाबा के ओपर वीडियो करता हूं, मन्स्वताई प्रफुलित हो जाता है। बहुत सुंदर लगता है, बहुत अच्छा लगता है। ऐसा लगता है कि बाबा की कृपा है, बाबा आसपास ही है। यदि आपको भी बाबा नीम करूली के बारे में सुन करके, इनके बारे में पढ़ करके, ऐसा ही कुछ अनुभूती होती है, तो कृपा करके मुझे एक कॉमेंट सेक्षिन बताएं। साथी साथ मुझे ये भी बताएं कि आपको ये छोटा सा प्रसंग कैसा लगा जिसमें बाबा हनुमान जी की तरह आ गए और उस बात को सत्य कर दिय भूत पिशा अचा निकट नहीं आवे। दोसों यदि आपको ये प्रसंग सुन्दर लगा हो तो कृपया करके एस वीडियो को लाइक आप अवश्य करिएगा, शेर जितना हो सकता है, उतना अधिक करें। साथी साथ कॉमेंट सेक्षिन में जो पहला कॉमेंट पिंड है व लो हनुमान की